Hello students, welcome to IGNOU buddy. तो देखिए, जैसा कि आप लोग जानते हो कि आपके जो दिसंबर 2023 सेशन के जो असाइनमेंट्स हैं उनको सबमिट करने की लास्ट डेट रखी गई है 30 नवंबर की। तो आपको यहाँ पर इग्नू की ऑफिशियल वेबसाइट पर उसका लिंक मिल जाएगा नोटिफिकेशन का, जिसमें लिखा है कि आपकी जो दिसंबर 2023 के असाइनमेंट सबमिशन की लास्ट डेट है वो 30 नवंबर रखी गई है। तो ये वो नोटिफिकेशन है यहाँ पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये डाउट है कि क्या ये जो लास्ट डेट है 30 नवंबर की, ये फर्दर और एक्सटेंड की जाएगी या नहीं की जाएगी। तो इसके मैं आपको दो रीज़न बताऊंगा और आप वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देख लेना, क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाली है। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं कि इग्नू के जो असाइनमेंट्स हैं उनके क्वेश्चन पेपर्स यहाँ पर अपडेट किए जाते हैं, लेकिन अभी भी कई सारे क्वेश्चन पेपर्स ऐसे हैं जो अपडेट नहीं किए गए हैं। जैसे कि यहाँ पर आप ये सब्जेक्ट देख सकते हो और नीचे भी कई सारे सब्जेक्ट ऐसे हैं जिनके की क्वेश्चन पेपर्स अभी तक यहाँ पर अपडेट नहीं हुए हैं। तो इस केस में स्टूडेंट्स के मन में डाउट है कि क्या ये जो असाइनमेंट्स की डेट है ये एक्सटेंड की जाएगी या नहीं। तो देखिए, मैं आपको बता दूं कि इग्नू में जो असाइनमेंट सबमिशन होते हैं वो एंड हो जाते हैं, यानी कि ख़त्म हो जाते हैं सबमिट करना आपके एग्ज़ाम होने से पहले। और इग्नू के जो इस बार के असाइनमेंट हैं इनको ऑलरेडी 30 नवंबर तक अपडेट कर दिया गया है, लास्ट डेट एक्सटेंड कर दी गई है और 1 दिसंबर से आपके एग्ज़ाम होने वाले हैं। तो ऐसा बहुत रेयर होता है कि इग्नू एग्ज़ाम के साथ साथ अपने असाइनमेंट्स को सबमिट करवाए, क्योंकि जो आपके असाइनमेंट्स होते हैं उनके मार्क्स भी उनको रिजल्ट के साथ ही अपडेट करने होते हैं। तो जब आपके दिसंबर के जो रिजल्ट है वो अपडेट हो रहा होगा, उसके साथ साथ ही आपके जो असाइनमेंट्स के जो मार्क्स हैं वो भी अपडेट किए जाएंगे या फिर उसके थोड़े टाइम बाद वो भी अपडेट किए जाएंगे। तो उस प्रोसेस में भी लेट हो सकता है अगर वो असाइनमेंट्स की डेट को एक्सटेंड करते हैं तो। तो ये रीज़न है जिसकी वजह से मुझे लगता है कि जो आपके असाइनमेंट की लास्ट डेट है वो अब एक्सटेंड नहीं की जाएगी। इसीलिए अगर आपके असाइनमेंट रेडी हैं तो आपको जल्द से जल्दी सबमिट करवा देना चाहिए। आपको ये जो तीस तीस नवंबर की जो लास्ट डेट है इसका वेट मत करिए आप। अगर आपके असाइनमेंट आज रेडी हैं तो आप आज ही सबमिट करवा दीजिए। दूसरा जो रीज़न है वो ये है कि आपके जो असाइनमेंट्स होते हैं वो आपके उनका सबमिशन होता है वो आपके एग्ज़ाम से पहले ही ख़त्म हो जाता है हर साल। ऐसा नहीं हुआ है कि ऐसा एक दो बार ही हुआ होगा जब आपके जो असाइनमेंट हैं उनको एग्ज़ाम चल रहे हैं और असाइनमेंट्स को भी सबमिट किया जा रहा है। तो ऐसा बहुत कम होता है, रेयर होता है। तो मुझे नहीं लगता है कि अब जो डेट है ये फर्दर एक्सटेंड की जाएगी, लेकिन हो सकता है कि ये जो स्टूडेंट्स हैं जिनके की क्वेश्चन पेपर अपडेट नहीं हुए हैं तो जिनके क्वेश्चन पेपर ही अपडेट नहीं हुआ है वो अपने असाइनमेंट्स को कैसे बनाएँगे? तो अब देखना ये होगा कि क्या इग्नू की तरफ से इनके लिए कोई स्पेशल कुछ बनाया जाता है, कोई फॉर्म बनाया जाता है या कोई लास्ट डेट को एक्सटेंड किया जाता है। जैसे ही कोई इन्फॉर्मेशन होगी ऐसी मैं आपको इस चैनल पर ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। लेकिन अभी के लिए अगर आपके असाइनमेंट रेडी हैं तो आप सबमिट करवा दो, या फिर अगर आपके असाइनमेंट रेडी नहीं है तो आप बना लो और सबमिट करवा दो तीस नवंबर से पहले। तो ये रीज़न है जिसकी वजह से मुझे लगता है कि जो लास्ट डेट है वो एक्सटेंड नहीं हो सकती है, लेकिन अगर होती है तो मैं आपको ज़रूर इन्फॉर्म कर दूंगा। तो आई होप ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगती है तो इस वीडियो को ज़रूर लाइक करना और इग्नू से रिलेटेड हर अपडेट और इन्फॉर्मेशन के लिए IGNOU buddy चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना। So thanks for watching this video, thank you so much.